C C N news चौबीस के सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। दर्शकों, इस वक्त मैं बुलडोजर वाले बाबा की नगरी में हूँ, उत्तर प्रदेश में हूँ और उत्तर प्रदेश का जौनपुर जिला है। दर्शकों, इस वक्त आप मेरे साथ जिस व्यक्ति को मौजूद देख सकते हैं, चर्चा में चेहरा है इस वक्त इनका, कहीं ना कहीं आपने इन्हें सोशल मीडिया पे जरूर वायरल देखा होगा, नहीं देखा होगा तो मैं फिर भी आपको बता देती हूँ। इनका नाम हरेंद्र है और ये सैनिक है, ना ही अभी हम इन्हें पूर्व सैनिक कह सकते हैं। आप देख सकते हैं नौजवान व्यक्ति है ये और इनकी अभी सेना में सात साल की नौकरी दे चुके हैं। लेकिन जैसा कि आप लगातार देख रहे हैं, जंतर मंतर पे प्रदर्शन भी किया जा रहा है एक मुद्दे को लेके कि सेना के अंदर ब्रिटिश कानूनों के तहत सेना के जवानों का, खासकर सिपाही रैंक के लोगों का बहुत बुरी तरह से डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव किया जा रहा है। और उसी डिस्क्रिमिनेशन को लेके इस व्यक्ति ने, इन व्यक्ति ने, इनका नाम हरेंद्र यादव है और हाल फिलहाल में ही इन्होंने बहुत जज्बे के साथ अपनी जो भी डिस्क्रिमिनेशन है, जो भी प्रताड़ना झेलने को मिल रही है इनको सेना की तरफ से, जवानों की तरफ से, अफसरों की तरफ से कार्यस्थल पर, उसको इन्होंने बड़ी बुलंदियों के साथ सोशल मीडिया पर रखा और उसका परिणाम ये इस प्रकार का है कुछ कि अभी इनकी नैया डावाडोल है। सत्य का साथ दे रहे हैं और सत्य जिस प्रकार से कड़वा होता है उसी कड़वाहट का सामना करना पड़ रहा है। और अभी इनको इनके सेना के अफसरों के द्वारा गद्दार भी बोल दिए गए। इन्होंने जब बड़ी सिस्टम, बटमैन सिस्टम के ऊपर खुलकर आवाज अपनी उठाई, सोशल मीडिया पे अपनी आवाज रखी, तो इनके साथ जैसा हरेंद्र जी ने मुझे बताया कि मारपीट भी की गई और मारपीट के बाद इन्होंने रिजाइन जब दे दिया, खुद ही इन्होंने रिजाइन भी दिया है सेना में, तो उसके बाद इन्हें गद्दार बोलकर भगोड़ा बोला गया है। दर्शकों, अभी एक बार हरेंद्र जी से भी बात कर लेते हैं कि अब इनके किस प्रकार से सपोर्ट मिल रहा है, सोशल मीडिया पे इनकी वीडियो इतनी वायरल हुई है, लोगों की क्या प्रतिक्रिया आई है इनके लिए। सबसे पहले हरेंद्र जी, हमारे चैनल पे आपका स्वागत है।
पहले तो सभी को, आपके तमाम दर्शकों और अपने देशवासियों को मेरी तरफ से जय हिंद और राम राम करता हूं मैं।
अच्छा हरेंद्र जी, आपने आज ये कदम उठाया, आज से कुछ साल पहले आपको पता हो तो एक सेना के जवान ने एक मेस के ऊपर एक सवाल उठाया था कि हमें जो खाना मिलता है वो खाना खाने योग्य नहीं होता। हाल फिलहाल की घटना ये भी बताई गई है। और जब उस घटना को, जब वो सोशल मीडिया पे आई, तमाम मीडिया चैनल्स उस पर लग गए थे उस उस व्यक्ति की पड़ताल करने, उस खाने की पड़ताल करने। और आज एक ऐसा दौर देखा जा रहा है कि उसने भी बहुत बुलंदियों के साथ अपनी आवाज उठाई थी और आज वो व्यक्ति बिल्कुल गायब है। क्या आप इसके बारे में क्या प्रतिक्रिया देंगे आप?
इसके बारे में तो ज़्यादा कुछ जानकारी मुझे बहुत नहीं, लेकिन जहाँ तक मेरा सुनने को मिला था कि कोई बाद में जब इन सब चीज़ों को लेके मैं कई लोगों के पास गया, तो लोगों ने मुझे बताया कि एक तेज बहादुर यादव थे, उनका नाम तेज बहादुर यादव था।
हम्म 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 हम्म
उन्होंने दाल को लेके कुछ खाने में दाल को लेके उन्होंने बताया था।
जी
जैसा कि मैं आपको कह दूं कि अभी उस भाई ने भी जो वीडियो जो शेयर किया था, जो बताया था, कोई गलत नहीं था, क्योंकि आज भी खाने का वो स्टैंडर्ड जो वो बताया था भाई वो है, वो कोई गलत नहीं है। हाँ, चीज़ें उसके बाद से कुछ बदली थी, उनकी आवाज़ उठाने के बाद से कुछ बदली थी, लेकिन उतना अच्छा आज भी नहीं बदला कि नहीं जो एक खाना, जो पौष्टिक आहार जो होता है, जो जवान खाता है, मतलब हम अपने घरों में खाते हैं, उतना पौष्टिक आहार वहाँ अभी आज भी नहीं है।
हम्म हम्म हम्म।
ये तो मैं भी कह रहा हूँ।
अच्छा हरेंद्र जी, आपने सात से आठ साल, अभी तो आपकी नैया डावाडोली है, बीच मझधार में फंसे पड़े हैं आप। इतना अच्छे से आपने देश सेवा करी, कभी सोचा था कि आपको अपने हकों के लिए मांग उठाने पर आपको भगोड़ा घोषित कर दिया जाएगा उसी सेना के द्वारा जिसमें आपने सालों की मेहनत करके गए थे, रनिंग, फिजिकल, मेडिकल इतना कुछ क्लियर करने के बाद देशभक्ति की भावना लेके गए थे सबसे बड़ी।
मैडम, जैसा कि मैं आपको ये बताऊं कि देशभक्ति की ही भावना की वजह से ही मैं मैंने इस संस्था को, इसको त्यागपत्र दिया।
हम्म
मैं आज आपको ये बता दूं कि मैं जो यूनिट हमें ये लेटर भेज रही कि मैं भगोड़ा हूं, मैं यूनिट मतलब रिपोर्ट नहीं कर रहा हूं, तो ऐसी कोई बातें नहीं।
हम्म
वो तो एक नौकरी रोजगार मात्र बस है, और अगर जब हमें रोजगार ही करना होगा तो हम तो कहीं भी कर लेंगे, कहीं भी जी खा लेंगे।
हम्म हम्म
क्योंकि क्या आज कितनी परसेंट भारतीय सेना, कितने परसेंट लोग फौज में हैं?
हम्म
इतनी बड़ी एक सौ चालीस पैंतालीस करोड़ की आबादी है हमारे देश की, उसमें कितने लोग हैं सेना में जो देशभक्ति का जुनून लेके देश की सेवा कर रहे हैं?
हम्म हम्म
तो ये तो बस खाली एक अभी जैसा कि आ, मैं उसी देशभक्ति के लिए कि जो वहाँ पे हमारी जो ट्रेनिंग, जो सिखलाई, जो कोर्स है, जो आने वाले भविष्य में सुरक्षा का एक बहुत बड़ा मसला है, उसके साथ आज खिलवाड़ हो रहा है।
हम्म हम्म हम्म
मैं कोई खाने का वीडियो, कोई ये सब चीज़ें नहीं, मैं उस सुरक्षा व्यवस्था के साथ जो खिलवाड़ हो रहा है उसके लिए मैंने जब उस अधिकारी को, अपने colonel Velu Murugan four T T R के जो सी ओ, उनको जब मैंने बताया था तो उन्होंने मेरा विरोध किया।
हम्म
मेरा विरोध मतलब मेरे ऊपर बहुत प्रताड़ना की, बहुत तरीके से उन्होंने हमें डांटा। मतलब उन्होंने ये कहा तू प्रधानमंत्री का लड़का है, तू मुख्यमंत्री का लड़का है, तू एम एल ए, सांसद, विधायक कौन है तेरे घर में।
I P S, I A S, बहुत सारी चीज़ें। प्लस उन्होंने ये भी धमकी दी, बोला ना तुझे सिविल लायक छोड़ूंगा ना तुझे फौज लायक छोड़ूंगा, तेरा मुंह क्यों खुल रहा है, लोग यही कर रहे हैं, तू क्यों नहीं कर रहा है। और तो और उन्होंने ये भी कहा कि जब लड़ाई लगेगी तब की तब देखी जाएगी, अभी तुम लोग इसीलिए हो, यही बड्डी सिस्टम के लिए हो, यही अधिकारियों के घरों पे नौकरी करने के लिए हो।
हम्म। हम्म।
ऐसा उन्होंने उस दिन ऐसे ऐसे वर्ड, मतलब जो उनके समझ में आया था, जि, जितने अपशब्द वो कह सकते थे सब अपशब्द उन्होंने मुझे कहा था।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। अब सवाल ये उठता है कि यदि इस प्रकार से किसी कर्नल के द्वारा ऐसे वक्तव्य पेश किए जाएंगे सेना के सामने कि तुम लोग बगैर युद्ध केवल और केवल बडी सिस्टम के लिए हो, तो यदि व्यक्ति सेना का सेना में व्यक्ति जाके टोटल टाइम बडीगिरी करेगा तो क्या युद्ध के मैदान में तमंचे पे डिस्को चलाएगा? ये भी सवाल उठता है। और कर्नल साहब कह रहे हैं कि तुम बस केवल बडी सिस्टम के लिए हो। अच्छा हरिंद्र जी, लगातार देखा जा रहा है कि सेना में कहीं ना कहीं कोई ना कोई खामी निकलती ही जा रही है। कभी अग्निवीर है, पैंतालीस दिनों से पचास दिनों, लगभग पचास दिनों से हमारे जवान जे सी ओ धरने पे बैठे हुए हैं। अभी पिछले दो साल पहले एक सेना के जवान के द्वारा खाने के ऊपर कंप्लेंट की गई और वो आज तक लापता है। इससे ऐसा नहीं लगता कि जो भारत के पड़ोसी मुल्क दुश्मन देश है उनको सह मिलती जा रही है?
तो अभी इस पे ये चिंता का विषय है, इस पे हम क्या कर सकते हैं? हम तो एक चीज़ों को जो वहाँ की कुरीतियाँ, जो बुराइयाँ हैं, हम तो बता रहे हैं।
हम्म।
तो इस पे तो वो जो हमारे ओहदेदार लोग जो बैठे हैं, जो देश के सर्वोच्च पदों पर बैठे हैं, ये उन महानुभाव महोदय लोगों से अपील है कि इन चीज़ों को मतलब निष्पक्षता से जांच कराएं और सही चीज़ें जो वहाँ पे जो कुरीतियाँ, जो विसंगतियाँ हैं, जो इतने लोग आवाज़ उठा रहे हैं आज जंतर मंतर पे, जैसा कि आप बता रही हैं लोग बैठे हैं, तो कहीं ना कहीं गलतियाँ खामियाँ हैं तभी तो लोग बैठे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
क्यों लोग ऐसे ही हर जगह, क्यों रोज लोग रोडों पे क्यों नहीं उतरते हैं? जब खामियां जब ज़्यादा बढ़ने लगती हैं, जब विसंगतियां कहते हैं जब सर से पानी ऊपर जाने लगता है तभी कोई ऐसे उठता है, नहीं तो किसी को पागल कुत्ते ने नहीं काटा है कि नहीं कोई ऐसे रोड पे बैठे अपने घरों का कार्य छोड़े और अपने अपने मतलब शरीर, मतलब कहते हैं ना जो कि अपने फालतू के कामों में ले जाके वहाँ पे ऐसे विरोध करे, विरोध जताए, ऐसा किसी को किसी मतलब कोई वो जो कह रहे हैं कि किसी पागल कुत्ते ने नहीं काटा है कि ऐसा कार्य करा किया जाए और ऐसे प्रोटेस्ट किया जाए।
हम्म। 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 हम्म।
जब वो विसंगतियां हैं जो आज बहुत ज़्यादा चिंतनीय हैं, बहुत ही सोचने की बात है कि इतना ज़्यादा वो उतना गुलाम, तो हम ये कह रहे हैं कि इतना गुलाम तो हमें वो अंग्रेजों ने नहीं बनाया था जितना आज के हमारे फौज के अफसर, और वो आ, मुट्ठी भर अफसर ही नहीं है।
हम्म। हम्म।
मैं तो ये कह रहा हूँ कि आज सत्तर अस्सी परसेंट से भी ज़्यादा वो अधिकारी, क्योंकि वहाँ का वो सिस्टम ही ऐसा है, वो आते हैं पहले उन चीज़ों का थोड़ा बहुत उनको लगता है कि यार क्या हो रहा है, लेकिन फिर उन्हीं चीज़ों में वो ढलते जाते हैं।
हम्म। लेकिन अफसर रैंक, अफसर लॉबी आप लोगों को साथ लेके दो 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 सौ दो सौ दिनों तक धरने देती है। मेरा जवान मेरा जवान करती है, टीवी पैनलों पे दहाड़ते हैं मेरा जवान मेरा सैनिक कर करके।
तो वही तो उन लोगों को उनसे सवाल किया जाए कि आपका जवान, आप जब थे, जब आप अंदर थे, अंदर अभी तो जो बाहर आ गए होंगे वही दहाड़ रहे होंगे, अंदर वाले तो नहीं दहाड़ रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जो बाहर आ गए उनसे पूछा जाए कि जब आप कमान अधिकारी थे, जब आप कमांड कर रहे थे, उससे ऊपर जब आप पहुंचे थे, जहां से भी आपने कमांड किया, जितने सर्वोच्च पदों से, उस दिन क्या आपने अपने जवानों के इस दर्द को क्या आपने समझा था?
हम्म।
आपके घरों में कितने जवान थे, आप कितने जवानों, कितने वी I P culture से आप चल रहे थे?
हम्म।
अभी उस वी I P culture के बारे में जब उनसे सवाल किया जाए तब तो वो बताएं ना कि हाँ हमारे जवानों के साथ हमने कैसा व्यवहार किया था, और वो व्यवहार आज की डेट में और बढ़ता जा रहा है, और इसलिए बढ़ता जा रहा है क्योंकि सेना को ये कम करते जा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
और चीज़ें जैसे कहते हैं कि जैसे चीज़ें बेरों के बेर बढ़ती जा रही हैं, संसाधन बढ़ते जा रहे हैं, सुख सुविधाएं बढ़ती जा रही हैं, तो आज अधिकारियों को हर चीज़ें मतलब इतना ज़्यादा सुख सुविधाएं मिलती जा रही हैं, इतना ज़्यादा चीज़ें बढ़ रही हैं, इतने ज़्यादा चीज़ें डेवलप हो रही हैं, उन सब चीज़ों की वजह से जवानों को ही सब कार्य करना है, हर जगह जवानों को ही जाना है, उनके हर रोज़मर्रा के कार्य से लेके हर रोज़ सुख सुविधाओं के भी कार्यों में वही जवान को ही जाना है।
हम्म।
तो जब उसी जवान को जाना है तो और जवान नीचे से कम किए जा रहे हैं, तो एक जवान को मजबूरन दिनों रात ड्यूटी देनी पड़ रही, और दिनों रात ड्यूटी देना तो कोई दिक्कत नहीं, ड्यूटी तो दे रहा है जवान, लेकिन इनके जो घरों में जो इनके सहायक प्रथा, बटमैन सिस्टम, इन सब चीज़ों से आज हालात इतने बिगड़ चुके हैं जिसकी कोई सीमा नहीं है।
हम्म। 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 अच्छा हरेंद्र जी, ये बटमैन सिस्टम में अफसर लॉबी पूरी तरह से जिम्मेदार है, तो इसके लिए आप सिपा, सिपाही जो को जो बटमैन बनाया जाता है, इसके लिए जे सी ओ रैंक के जो व्यक्ति है उनकी क्या प्रतिक्रिया होती है, वो आपको किस प्रकार से बचाते हैं इससे?
मैडम इसके बारे में तो मैं अभी जे सी ओ और जवानों में मतभेद नहीं करना चाहता हूं, लेकिन इतना तो ज़रूर है कहीं ना कहीं जे सी ओ जो हैं अगर वो चाहें तो जवान प्रताड़ित ना किया जाए, इतना तो ज़रूर कहूँगा, अगर वो सच्चाई का साथ दें तो जवान प्रताड़ित ना किया जाए।
हम्म। हम्म। अरे जंतर मंतर पे हुंकार भर रहे हैं जे सी ओ जवान दोनों साथ मिलके, ऐसा कहा जा रहा है। जे सी ओ कह रहे हैं कि मेरे जवान को बटमैनगिरी कराई जाती है।
मैडम वही मैं आपको कह रहा हूँ कि मैं उनके बीचों में
कहते हैं अफसर बस लेके हमारे जवानों को चले जाते हैं बटमैन के लिए।
नहीं तो वो लेके चले जाते हैं, तो मैं ये कह रहा हूँ कि वहाँ पे ओहदेदार ये बनाए गए हैं, बीच के मीडिएटर ये बनाए गए हैं, अफसर और जवान के बीच में मीडिएटर यही बैठाए गए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो company S J C O, company और रेजिमेंट के सूबेदार मेजर, यही लोग बैठे हुए हैं।
हम्म।
अगर ये लोग अगर जवानों से कहें कि सर जवान हमारी देश की सुरक्षा के लिए है, न कि आपके बटमैन के लिए, आपके घरों के लिए।
हम्म। हम्म। मतलब जे सी ओ खुद भेजते हैं।
मैं मैं आपको एक अपने यूनिट की बात बता रहा हूँ, लेकिन सारे ऐसे जे सी ओ नहीं होते हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ, लेकिन वो जो पद मिल जाता है जिनको, जो इस जे सी ओ की चेयर पे बैठ जाते हैं, जो सूबेदार मेजर की चेयर पे बैठ जाते हैं, वो ऐसे करते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो मैं इसलिए उनको बता रहा हूँ, मैं अपनी यूनिट का खुद अपने एस जे सी ओ डी के जोशी नाम है, सूबेदार डी के जोशी, मेरी यूनिट का जे सी ओ।
हम्म। हम्म।
सबसे मैं अभी इस फ्रेम के सामने मैं क्या कहूँ उस जे सी ओ को, इतना स्वार्थी बंदा एक मेजर के घर में दस दस बारह बारह जवान स्पेयर करके एक मेजर के घर में सहायक भेजता है, उसकी सामान को ले जाने के लिए, ले आने के लिए, उसके घरों पे गैस सिलेंडर भेजने के लिए, मतलब जितना ज़्यादा से ज़्यादा जो कहते हैं एक शब्द होता है फौज का चमचागिरी, इतना ज़्यादा सिर्फ किस लिए कि उसके दस नंबर जो ए सी आर में दिए जाते हैं, जो ए सी आर भरा जाता है वो उसी अधिकारी के हाथ में होता है।
हम्म। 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 हम्म।
वो अधिकारी उस जे सी ओ का वो नंबर पूरा देगा उसको।
हम्म।
मैं मैं तो ये बता रहा हूँ कि मेरे सामने मैं क्लर्क कुछ दिन,
मतलब जेसीओ अपने नंबर बढ़वाने के लिए सिपा अफसर के सामने अपने नंबर बढ़वाने के लिए सिपाही को वो भी शोषण कर रहा है।
जी जी वो जो उस पदों पे बैठे हैं, मेरा कहने का मतलब वो कि वो जो उस पदों पे बैठे हैं, जो कोई एस जे सी ओ ड्यूटी कर रहा है, जो कोई सूबेदार मेजर की ड्यूटी कर रहा है, जो उस पदों पे बैठा है, बाकी सारे जे सी ओ तो मान लो भाई वो वो तो सारे तो बैठते नहीं, वो तो एक यूनिट में तो जैसे दो तीन कंपनी है तो तीन एस जे सी ओ हो गए और एक सूबेदार मेजर हो गया, चार हो गए, बाकी तो जे सी ओ बहुत हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो वो जे सी ओ और जवान के बीच में मैं वो खाई नहीं कर रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कि वो जो वो जे सी ओ जो ओहदेदार जब बैठते हैं तो अगर वो चाहें तो जवानों का इतना शोषण ना हो।
हम्म। हम्म।
और वो सब चीज़ें बहुत अंदर की बात है, बहुत बड़ी चीज़ें हैं और सिक्योरिटी का मामला है, ज़्यादा कुछ कहना चीज़ें उचित भी नहीं है, इसलिए इतनी चीज़ें बहुत जो मैं बता रहा हूँ यही चीज़ें बहुत अंदर तो बहुत विसंगतियाँ हैं, मैं क्या क्या बता सकता हूँ।
हम्म। हम्म।
वो चीज़ें जब कभी इसकी उच्च स्तरीय जांच हो, मेरी मीटिंग हो उन ओहदेदारों से, तो मैं वहाँ पे पूरी बातें खुल के रखूँगा उनके सामने कि कहाँ कहाँ क्या क्या विसंगतियाँ हैं।
हम्म। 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 हम्म।
जितना हमने पिछले अपने सात सालों में पूरी विसंगतियों को देखा है, मैं हर उन विसंगतियों को पूरा वहाँ पे रखूँगा, पूरा अपने उन ओहदेदारों के सामने रखूँगा और उन चीज़ों की जांच करवाने की पूरी कोशिश।
अब देखिए देश में एक तरफ मेरा सैनिक मेरा सैनिक किया जाता है, सरहद का सिपाही सैनिकों को बोला जाता है, ट्विटर पे ट्रेंड चलाए जाते हैं मैं भी चौकीदार करके, और असल मायने में चौकीदार की हालात क्या है, पचास दिन से लगभग हो चुके हैं पूर्व सैनिक जंतर मंतर पे धरना दे रहे हैं। ये हमारे सैनिक महोदय हैं जो कि इनकी नैया बीच में है। इनके साथ इतनी प्रताड़ना हो रही थी कि ये रिजाइन दे चुके हैं और इनके अभी रिजाइन एक्सेप्ट भी नहीं किया गया है, भगोड़ा तक घोषित कर दिया गया है। एक तरफ अग्निवीर देश में लागू कर दी गई है और देश के अंदर आज भी भारतीय सेना में दिन प्रतिदिन कोई ऐसी खबर तो आई जाती है कि एक सैनिक ने फिर से सुसाइड कर लिया और उसके पीछे की वजह जानने की कोशिश करें तो उसकी वजह मिस्ट्री बना के आगे पेश कर दी जाती है। तो ये ऐसा है कि सेना हमारी एक तरफ से बिल्कुल खोखली होती जा रही है और जब हमारे देश की सेना ही खोखली हो जाएगी तो भारत के वैसे ही सात पड़ोसी देशों में से पांच पड़ोसी देश तो हमेशा ही ललकार को राजी रहते हैं। यदि इतनी कमजोर सेना हमारी बन जाएगी तो आगे जीवन मुश्किल है भारत के अंदर, मैं ये भी कह सकती हूँ दावे के साथ।